बच्चों, प्रकाश, चारों तरफ हवा, पानी, टेबल या बॉक्स, तालियों की आवाज, आपकी मुस्कान, क्या इन सभी चीजों में आपको कोई समानता या असमानता दिखाई देती है? यह पदार्थ है या नहीं है? जैसे यह बॉक्स, आप देख सकते हैं कि यह स्थान गिरती है, तो यह एक पदार्थ है. पानी या द्रव, जिस भी परतन में रखा जाता है, वह उसका आकार ले लेता है, तो यह भी स्थान गिरता है. हवा क्या हवा भी स्थान गेरती है क्या हवा एक पदार्थ है आईए चलिए इसके लिए एक छोड़ा सा प्रयोग करते हैं देखिए मेरे पास यह एक बीकर है क्या ये बीकर खाली है क्या लगता है आपको आईए देखें क्या ये बीकर खाली है की नहीं इसे हम उल्टा करके इस प्रकार इस जार में जिसमें रंगीन पानी भरा हुआ है डालते हैं आपको बीकर को बिलकुल सीधे रूप में अंदर डालना है देखिए क्या हो रहा है इस बीकर के अंदर पानी नहीं गया है बीकर के अंदर पानी क्यों नहीं गया? आप देख पा रहे हैं बीकर के अंदर बिल्कुल भी पानी नहीं गया है बीकर के अंदर क्या है? इसे हम चलिए अब एक प्रक्रिया से देखते हैं इसे थोड़ा सा तिर्चा करते हैं आप देख पाएंगे कि बुलबुले पानी से निकल रहे हैं ऐसा क्यों हो रहा है? बीकर के अंदर जो हवा थी वह बुलबुलों के रूप में निकल रही है और उसका इस्थान यह पानी ले रहा है इसका मतलब बीकर के अंदर हवा भरी हुई थी हवा ने बीकर के अंदर के इस्थान को घेर रखा था जिसकी वज़े से पानी अंदर नहीं जा पा रहा था जब हमने बीकर को तिर्चा किया तो हवा बाहर निकली और उसका इस्थान पानी ने ले लिया इस प्रकार हवा भी इस्थान गेरती है और पानी भी इस्थान गेरता है तो हवा और पानी दोनों ही पदार्थ है प्रकाश क्या प्रकाश भी पदार्थ है क्या प्रकाश इस्थान गेरती है चलो इसे भी एक प्रयोग की तरह से देखते हैं इसके लिए ये सिक्का इस रंग अब हम इस बीकर को बिलकुल उसी तरह से रंगीन से पानी से भरी हुए जार में डाल रहे हैं अरे यह सिक्का तो दिखाई दे रहा है ऐसा क्यूं क्यूंकि बीकर में भरी हुई हवा ने रंगीन पानी को हटा दिया है अब इसमें हम प्रकाश डालते हैं यह प्रकाश तो तली में रखे हुए सिक्के तक पहुँच गया बीकर में हवा भरी हुई है उससे होते हुए यह प्रकाश सिक्के तक पहुँच रहा है यदि प्रकाश को सिक्के तक पहुँचने के लिए इस्थान की आवशकता होती तो हवा को बुलबुलों के रूप में बाहर निकलना होता परंतु यह प्रकाश सिक्के तक पहुंच रहा है और हमें किसी भी तरह का बुलबुला यहां दिखाई नहीं दे रहा है इससे यह पता चलता है कि प्रकाश इस्थान नहीं घेरती है और इसलिए प्रकाश एक पदार्थ नहीं है